थोड़ा थम जाओ, जवान हो, जीवन के नाजुक मोड़ पे खड़े हो, देखो गौर से कि किस पथ भेजा जा रहा है मुझे। और बहुत आसान होता है इसी अवस्था में बंध जाना। फिसलन भरी ढलान होती है, एक कदम रख दिया उसके बाद वापस नहीं आ पाओगे, और गहरा फिसलते ही जाओगे, फिसलते ही जाओगे। एक कदम रखा नहीं कि गए। और तुम बड़ी आतुरता से न सिर्फ कदम रख रहे हो बल्कि पूछ रहे हो कि बताइए विचलित कैसे ना हो जाऊँ। पूछो अपने आप से, जिधर को जा रहे हो उधर को ही जाते रहना चाहते हो? हम्म? और तुम जिधर को जा रहे हो तुम्हारा उधर ही बस जाने का इरादा है। वो बस्ती है ऐसी कि वहाँ जीवन गुजार सको? पूछो अपने आप से। थोड़ा जमीन पे जाकर के देखो, थोड़ा अन्वेषण करो, उन लोगों को देखो जो तुम्हारी ही दिशा गए, उनके बारे में बस सुनो मत, करीब जाके उनके जीवन का परीक्षण करो और पूछो अपने आप से, क्या मैं भी ऐसी जिंदगी बिताना चाहता हूँ? क्योंकि घुस गए तो फंस गए, ढलान है, लौटने का सवाल नहीं। भारत को देखूँ अगर तो 80-90 फीसदी लोगों की जिंदगी का फैसला 25 की उम्र में हो जाता है। पूर्ण विराम। उस 25 की उम्र को ऐसे ही मानो जैसे आखिरी दिन हो तुम्हारा, और उसकी ओर बड़ी तेजी से बढ़ रहे हो। 25 नहीं तो 30, इशारा समझो। तो जीवन के तुम्हारे पास ऐसा नहीं है कि 50-60 वर्ष शेष हैं। अगर 23 के हो तो 2 ही साल अब बचे हैं जिंदगी के। इन 2 सालों में या तो मुक्ति का इंतजाम कर लो या मौत है। जो 23 साल का है वो ये साफ-साफ समझ ले कि जीने के लिए बस 2 ही साल बचे हैं अब। इन 2 सालों में या तो पक्का प्रबंध कर लो मुक्ति का, नहीं तो जीवित मृत्यु है, और मृत्यु से भी ज्यादा बुरी होती है।
जीवित मृत्यु क्या होती है देखना चाहते हो? किसी विवाह समारोह में चले जाओ, वहाँ तुम्हें बहुत सारे जवान लोग मिलेंगे। उनके शक्लों को, उनकी हरकतों को, उनके कपड़ों को देख के तुम समझ जाओगे किसको कहते हैं जीते जी मर जाना। घर की कुंवारी पिंकी पायल छनकाती जाके मौसी जी और ताई जी को जब चाय पिलाती है तो वो उसकी ओर जिस दृष्टि से देखती हैं और जो बात कहती हैं, और फिर पिंकी जैसे ज़रा सा शर्मा जाती है, इसको देखो तो सही, और फिर समझ जाओगे कि जाओ किसी तथाकथित संगीत समारोह में, ये आजकल होने लगा है शादियों में, और देखो वहाँ तुम्हें मिलेंगे बहुत, आधे ऐसे होंगे जो पच्चीस वाले हैं, तब समझ जाओगे मौत किसको कहते हैं। उसी विवाह समारोह, उसी संगीत के लिए कलप रहे हो। वो होता ही तभी है जब तुम्हें वो मिल जाए जिसकी तुम तलाश में हो, जिसका नाम तुम दे रहे हो सक्सेस। लड़का अब सफल हो गया, अब क्या होगा? उसी के लिए तो परेशान हो, उसी के लिए तो कल्पे जा रहे हो। और साथ में और चीजें भी आएँगी। शादी का मतलब सिर्फ लड़की थोड़ी होता है, शादी का मतलब होता है पैसा, बहुत सारा नुमाइश लगती है पैसे की। होती ही शादी तभी है जब पैसा पक्का हो कि हाँ भाई महीने का कितना गिरता है। यही चाहिए और क्या चाहिए? पदार्थ। स्वभाव नहीं है तुम्हारा पदार्थ, उसके पीछे दौड़ोगे जीवन भर कष्ट पाओगे। जिस राह तुम जा रहे हो तुम्हें पता भी नहीं है कहाँ जाती है। कहने को तुम विद्याध्ययन कर रहे हो, वास्तव में तुम वासनाध्ययन कर रहे हो।